नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। tgt pgt hindi और NTA NET के संपूर्ण पाठ्यक्रम के आधार पर अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करने वाले हैं जून 2006 NTA NET का प्रश्न पत्र, जिसमें 50 प्रश्न है। 50 प्रश्नों को हम हल करेंगे। अब हमारी सफलता का एक राज यह भी है कि हमें पिछले सालों के प्रश्न पत्रों को करते हुए चलना है, चाहे NTA NET से संबंधित हो या फिर tgt pgt के पिछले सालों के प्रश्न पत्रों, जिस भी हम परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं हमें उनके पिछले सालों के प्रश्न पत्रों को ही देखते हुए अपनी तैयारी को धीरे-धीरे आगे बढ़ाना है और नए पाठ्यक्रम के अनुसार हमें अपनी तैयारी को इसी तरह करते हुए चलना है। जिस प्रकार से हम अपने संपूर्ण पाठ्यक्रम को टॉपिकों में डिवाइड करते हुए एक एक टॉपिक को प्रश्न उत्तरों सहित करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, साथ साथ हम पिछले सालों के प्रश्न पत्रों को भी लेते हुए चल रहे हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर। पहला प्रश्न देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए देख लेते हैं। खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा प्रेम सागर, जो कि लल्लू लाल जी की रचना है। लल्लू लाल जी द्वारा लिखी गई खड़ी बोली की प्रथम पुस्तक मानी गई है और 1804 ईस्वी में इसे प्रकाशित कराया गया। भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो आप लोगों को सभी को पता है, अष्टम अनुसूची में भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है भारतीय संविधान में। हमने भाषाओं से संबंधित हिंदी भाषा के उद्भव और विकास को जब हमने पढ़ा था और हिंदी की संवैधानिक स्थिति को हमने पढ़ा था, तो उसमें हमने अच्छे से पढ़ लिया था कौन बार कितनी भाषाओं को भारतीय संविधान में की सूची में शामिल किया गया है, कौन कौन सी किस सन में और किस संशोधन के अनुसार जोड़ी गई, इन सभी को आप लोग पिछले क्लास में जा कर के इन तथ्यों को आप देख सकते हो। हमने भाषा विज्ञान को कंप्लीट कर लिया है प्रश्न उत्तरों सहित। आप पिछले क्लास में या प्लेलिस्ट में जा कर के अच्छे से देख सक समझ के साथ देख सकते हो। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं तीसरा प्रश्न, पुष्टि मार्ग का आधार ग्रंथ कौन सा है? पुष्टि मार्ग का आधार ग्रंथ है हमारा श्रीमद् भागवत। hindi sahitya के आदिकाल का अभिनव जयदेव किसे कहा गया है? तो अभिनव जयदेव कहा गया है विद्यापति जी को। विद्यापति जी को hindi sahitya के आदिकाल के प्रमुख कवि रहे हैं। विद्यापति विद्यापति को लगभग सोलह उपाधियों सोलह नामों के उपाधियों से नवाजा गया, जैसे कि मैथिल कोकिल, कवि कंठाभरण, अभिनव जयदेव आदि विद्यापति को कहा गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दे, देख लेते हैं। चक्का चक्का हो जाना किस ध्वनि प्रवृत्ति का उदाहरण है? तो चक्का चक्का हो जाना किस ध्वनि की प्रवृत्ति का उदाहरण है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा समीकरण का।
ग्रीम नियम किस भाषा की ध्वनियों से संबंधित है? ग्रीम नियम जो है वो जर्मन भाषा की ध्वनियों से संबंधित है। कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? तो आप लोगों को पता ही है, तुलसीदास की जी की रचना है कृष्ण गीतावली। तुलसीदास जी ने अधिक कई रचनाओं को ब्रज भाषा में लिखा तो कई रचनाओं को अवधी भाषा में लिखा। तो कौन सी ब्रज भाषा में लिखी गई रचना है, कौन सी अवधी भाषा में, इसको हम अब भक्ति काल की शुरुआत करेंगे तो अच्छे से एक एक रचनाओं को ट्रिक के साथ कर, करते हुए चलेंगे। जैसे कि कृष्ण गीतावली, जहाँ पर वली आ जाए अंत में, वह ब्रज भाषा में लिखी गई रचना है तुलसीदास जी की। तो ये कृष्ण गीतावली ब्रज भाषा से संबंधित रचना है। इसी तरह कवितावली, गीतावली, ये सभी रचनाएं ब्रज भाषा की है और साथ ही विनय पत्रिका भी ब्रज भाषा से संबंधित है। रामचरितमानस जो है उनकी अवधी भाषा की रचना है। तो हम सभी रचनाओं को किस भाषा में लिखी, कितने दोहे रहे, कितने उनमें छंद दिए गए, सभी को अच्छे से डिटेल वाइज करेंगे। आवत जात पनिया टूटी बस बिसरी गयो हरि नाम, तो यह पंक्ति किस कवि की है ये बताया पूछा गया है कि इसमें आवत जात पन्हैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम, यह किस लेखक द्वारा या किस संत कवि द्वारा की कही गई पंक्ति है? तो ये कुम्मन दास जी की पंक्ति है। जब कुम्मन दास जी का बुलावा आया था सीकरी के लिए तो तब कुम्मन दास जी ने कहा कि मेरा सीकरी उस उनकी एक पंक्ति यह भी है कि कुम्मन को कहाँ सीकरी सो काम, इस प्रकार की एक पंक्ति है, वो भी कुम्मन दास जी द्वारा लिखी गई है कि वहाँ पर तो आते जाते मेरी पैरों की पादुका ही टूट गई है और मेरा हरि नाम का जो मैं हरि नाम हमेशा राम नाम जपता रहता हूँ उसमें भी विघ्न आ रहा है, इसलिए मेरा सीकरी जाना क्या आवश्यक है। क्योंकि वहाँ पर जो राजा महाराजा थे सीकरी में, उनका बुलावा आया था कुम्मन दास जी को कि हम कुम्मन दास जी का जो इतना प्रचार और प्रसिद्ध प्रसिद्धि चारों तरफ फैली हुई है, कुम्मन दास जी को हम देखना चाहते हैं, उनसे मिलना चाहते हैं। तो कुम्मन दास जी को वहाँ पर जाना पड़ा उनके बुलावे पर, लेकिन वह जाना नहीं चाहते। तो इस इसी पर उन्होंने यह पंक्तियाँ लिखी कि आवत जात पनैया टूटी बिसरी गयो हरि नाम। तो बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं। कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगनी चरु गोराई, यह पंक्ति किस कवि द्वारा लिखी गई है? तो रीतिकालीन कवि मतीराम जी द्वारा यह पंक्ति लिखी गई है कि कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगनी चरु गोराई, एक नायिका के।
ऊपर लिखी गई है, उनके सौंदर्य की बात इसमें कही है। बढ़ते हैं आगे। तंत्रीनाद कवित रस सरस राग रति रंग, अनबूढ़े बूढ़े तिरे जो बूढ़े सब अंग। इस दोहे में कौन सा अलंकार है? इस दोहे में विरोधाभास अलंकार है। अलंकारों को भी हमें करेंगे और ट्रिक के साथ एक एक अलंकारों को अच्छे से समझते हुए करेंगे। देख लेते हैं आगे। हिम हिम किरीटनी किस की रचना है? तो हिम किरीटनी है माखनलाल चतुर्वेदी की प्रमुख रचना रही है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कछुआ धर्म किस विधा की रचना है? कछुआ धर्म जो है वो एक निबंध है, किनका है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का प्रमुख निबंध है कछुआ धर्म। ए लड़की किसकी है? यानी कि ए लड़की जो रचना है वो किसके द्वारा रचित रचना है? ये है कृष्णा सोबती जी की। हम अगर ट्रिक से याद करें तो ए लड़की कृष्णा सोबती, ए लड़की सोती है क्या, इस तरह हम कर सकते हैं। क्या सोती हो, तो इस तरह कृष्णा शोभती, शोभती कौन शोभती, कौन सोती है? ए लड़की सोती है, यानी कि शोभती, कृष्णा शोभती ए लड़की। चॉकलेट, भाई हमें जो जितनी भी प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं उन सभी को हमें बार बार अगर हमारे सामने आएंगे, पिछले सालों के जितने प्रश्न पत्र हम करेंगे बार बार एक रचना कई बार हमारे सामने आएगी तो हमें याद हो जाएंगी। जो प्रमुख रचनाएं हैं वे पिछले सालों के प्रश्न पत्रों से हमें बार बार सामने आकर के या, याद हो जाएगी। इससे हमें बहुत ही लाभ होगा क्योंकि हमारा जो एग्जाम होगा वो zero point five negative marking के साथ होगा। D triple S B T G T P G T Hindi का भी और E M R S T G T P G T Hindi का भी, दोनों का एग्जाम नेगेटिव मार्किंग के साथ होगा। तो इसलिए बार बार हम जितनी बार भी एक तथ्य को हम पढ़ेंगे उतना ही हमारे लिए बेनिफिट होगा। ये मत सोचना आप कि क्वेश्चन आसान है या जो चीज़ें आसान है, जो तथ्य बार बार हम कर रहे हैं, हम थोड़ा उनको बिना उसकी डिटेल करते हुए स्पीड से करते हुए चलेंगे, लेकिन हाँ करेंगे ज़रूर रिवीजन के तौर पर, क्योंकि जब तक हम बार बार चीज़ों को रिवीज रिवाइज नहीं करेंगे तो हम हमारा ज़ीरो पॉइंट फाइव नेगेटिव मार्किंग कटने की संभावना हो जाती है वहाँ पर। इसलिए जितना हम करेंगे उतना पक्का करता हुआ बार बार रिवाइज करते हुए चलेंगे अपने तथ्यों को। बढ़ते हैं आगे। वीडियो अच्छी लगती है तो भाई लाइक कर दिया करो, आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। चॉकलेट जो उपन्यास है वो किसका है? बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पर। चॉकलेट उपन्यास किसका आप लोगों को पता ही है, एक प्रसिद्ध उपन्यास है उग्र जी का चॉकलेट।
बढ़ते हैं आगे। शकुंतला की अंगूठी के नाटककार कौन रहे हैं? शकुंतला की अंगूठी के नाटककार कौन रहे हैं? तो प्रभाकर क्षत्रिय जो रहे हैं वे शकुंतला की अंगूठी के नाटककार रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। एक पंक्ति दी गई है कि यह किस नाटक की पंक्ति है। पूछा गया है कि आह वेदना मिली विदाई स्कंदगुप्त नाटक की पंक्ति है और स्कंदगुप्त जो नाटक है वो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित प्रसिद्ध नाटक है। जयशंकर प्रसाद द्वारा जो जितने भी नाटक लिखे गए हैं वे सभी के सभी प्रसिद्ध और प्रमुख है। सभी नाटक याद रखने हमें जयशंकर प्रसाद के, जैसे अजातशत्रु भी जयशंकर प्रसाद का, चंद्रगुप्त भी और ध्रुव स्वामिनी भी, चारों ये नाटक ये जयशंकर प्रसाद जी के हैं। लेकिन जो ये पंक्ति है ये आह वेदना मिली विदाई स्कंदगुप्त से ली गई पंक्ति है। सारिका पत्रिका का संपादन इसमें से किसने नहीं किया? ये पूछा हुआ है कि जो सारिका पत्रिका का संपादन इनमें से किसने नहीं किया, नहीं पूछा हुआ है, तो राजेंद्र यादव ने सारिका पत्रिका का संपादन नहीं किया। चंद्रगुप्त विद्यालंकार, मोहन राकेश और कमलेश्वर तीनों ने सारिका पत्रिका का संपादन किया है। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ रहा है? तो वर्धा में इसका मुख्यालय रहा है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। कम समय में अधिक प्रश्नों को करने की कोशिश करेंगे भाई हम, क्योंकि हमारा सिलेबस काफ़ी, हमारा सिलेबस पड़ा हुआ है और एग्जाम डेट कभी भी आ सकती है, इसलिए हमें पिछले सालों के प्रश्न पत्रों को करते हुए एक एक टॉपिक को अच्छे से उसके कंटेंट को समझते हुए पर साथ साथ उनके प्रश्न उत्तरों को भी करते हुए अपने सिलेबस को आगे बढ़ाना है। कुछ भी हमें छोड़ना नहीं है, तो इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी, और एक दो दिन से मैं थोड़ी बिजी हूँ इसलिए मैं थोड़ी सी क्लास भी कम बना पा रही हूँ और कंटेंट थोड़ा तैयार नहीं हो पा रहा है अच्छे से, तो कुल दो दिन की बात हो रहा है, तो मैं आप लोगों के को, को एक के बजाय मैं दो दो क्लास लेकर के आऊँगी दिन में। आप बेचिंतित रहना, मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी अधिक से अधिक आप लोगों को लाभ मिले। पढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं। काव्यानुभूति की जटिलता चित्तवृत्तियों की संख्या पर निर्भर नहीं बल्कि संवादी विसंवादी चित्तवृत्तियों के द्वंद्व पर आधारित है। यह कथन किन्होंने कहा? यह कथन कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने।
क्या कहा है कि काव्यानुभूति की जो जटिलता है वे चित्तवृत्तियों की संख्या पर निर्भर नहीं बल्कि संवादी और विसंवादी वृत्तियों के द्वंद्व पर आधारित होती है। यह जो बात कही है ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। लॉन्ग जॉइंस के अनुसार उत्ताद का प्रमुख स्रोत क्या है? लॉन्ग जॉइंस के अनुसार उत्ताद का प्रमुख स्रोत विचार है, विचार माना गया है। लॉन्ग जॉइंस ने उत्ताद का प्रमुख स्रोत। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। इसमें हम करेंगे भाई 21 से 25 तक के जो क्वेश्चन रहेंगे हमारे वे स्थापना और तर्क से पर आधारित क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि स्थापना और तर्क पर आधारित भी प्रश्न NTA NET में पूछे जाते हैं और ऐसा नहीं है कि tgt pgt में नहीं, नहीं पूछे जाएंगे, कहीं ना कहीं एक दो प्रश्न पूछ भी tgt pgt hindi में भी पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए हमें बिल्कुल NTA NET के नए और पुराने पाठ्यक्रम के आधार पर tgt pgt के जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं उनके उनके टॉपिकों के आधार पर हमें अपनी तैयारी को इसी तरह आगे बढ़ाना है। तो देख लेते हैं प्रश्न क्या है। साहित्य की साधना, एक मिनट भाई, साहित्य की साधना निर, निरिवल विषयों के साथ एकत्व अनुभव करने की साधना है। यह जो बात है ये बिल्कुल सही है, इसकी जो स्थापना दी गई है सही है। और साहित्य इसका जो तर्क दिया गया, गया है वो देख लेते हैं। साहित्य विश्व बंधुत्व की भावना को पुष्ट करता है, बिल्कुल सही बात कही गई है, इसलिए ये दोनों सही हो जाएंगे। स्थापना भी सही है और तर्क भी सही है। एक बार आप फिर से पढ़ सकते हो कि साहित्य की साधना नीर निरिवल जो विषयों के साथ एक तो अनुभव करने की साधना है, साहित्य विश्व बंधुत्व की भावना को पुष्ट करता है, ये बात कही गई है, तो बिल्कुल सही है दोनों। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। संत न छाड़े संतई कोटिक मिले अनंत, चंदन विष व्याप्त नहीं लिपटे रहत भुजंग। तो इसमें जो ये पंक्ति है, ये दोहा है, ये संतों के बारे में बताया गया है। तो इसमें जो पह, पहला जो बात ये कही है ये बिल्कुल सही है। संत न छोड़े संतई, संत अपनी संतई को कभी नहीं छोड़ते। कोटि मिले अस, असंत, अगर दुष्ट लोग भी मिल जाते हैं, असंगति भी उनके साथ होती है तो भी वे अपने संत प्रवृत्ति को नहीं छोड़ते। जिस प्रकार से चंदन विष व्याप्त नहीं लिपटे रहत भुजंग, जिस प्रकार से चंद चंदन के वृक्ष से सांप लिपटे रहते हैं फिर भी चंदन में विष नहीं मिलता। इसी प्रकार जो अगर दुष्ट व्यक्ति या जो असंग असंगत जो व्यक्ति होते हैं, दुष्ट जन होते हैं, वो अगर संतों के साथ रहते हैं तो भी संत अपनी जो उनके बड़ेपन की भाव होती है, संत प्रवृत्ति होती है, वो नहीं छोड़ते। ये बात कही गई है, ये बिल्कुल सही का बताया है इस पंक्ति में। दूसरा देख लेते हैं तर्क इसका। दुष्टों की संगति में संतों का स्वभाव बदल जाता है। ये नहीं है कि इसमें ये बताया कि दुष्टों की संगति से संतों का प्रभाव नहीं बदलता, यानी कि संतों की जो प्रवृत्ति होती है वो अपनी प्रवृत्ति को नहीं छोड़ते। इस ये ये गलत हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ए सही और आर गलत। देख लेते हैं हम कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ए ही इसका हमारा आंसर सही हो जाएगा। पढ़ते हैं आगे। अंग्रेजी पढ़ी के जपती सद्गुण होत प्रवीण, पे निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन को हीन। तो इसमें जो ये पंक्ति दी गई है उसमें ये बताया गया है कि अंग्रेजी पढ़ी के जपती सद्गुण होत प्रवीण, अंग्रेजी पढ़ने से ही सब गुण गुण प्रवीण होते हैं, ऐसे ऐसा नहीं है। पे निज निज ज्ञान बिन रहत हीन को हीन, अपनी अपनी जो निज भाषा को के ज्ञान के बिना हीन के हीन ही रहते हैं, यानी कि अभाव रहता है, वे मूर्ख ही रहते हैं। तो इस प्रकार ये बात कही गई है कि अंग्रेजी पढ़ने से ही सब कुछ नहीं होता, अपनी निज भाषा को पढ़ना, अपनी निज भाषा को अधिक महत्व देना अधिक लाभदायक होता है, या अपनी निज भाषा के ज्ञान के बिना लोग हीन के हीन रह जाते हैं। तो देख लेते हैं तर्क क्या दिया गया है। इसमें तर्क बताया गया है कि अंग्रेजी भाषा पढ़कर सभी लोग सम्मानित होते हैं, ऐसा नहीं है, अपनी निज भाषा भी जरूरी होती है। बढ़ते हैं, यानी कि ए सही हो जाएगा और आर गलत हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए सही आर गलत, डी आंसर इसका हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। आगे भी एक पंक्ति दी गई है, भाषा संस्कृति की संवाहक होती है, भाषा के बिना संस्कृति की कल्पना संभव नहीं। ये बिल्कुल दोनों बात सही कही गई है कि भाषा संस्कृति की संवाहक होती है और भाषा के बिना संस्कृति की कल्पना संभव नहीं। भाषा के बिना कैसे संस्कृति की कल्पना संभव हो सकती है? आप लोगों को पता ही है कि भाषा से ही हमें संस्कृति का पता चल जाता है, पीछे क्या होता है। तो देख लेते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। सॉरी भाई, सी नहीं डी, के दोनों बात सही है, दोनों सही है इसकी।
बढ़ते हैं आगे, स्थापना देख लेते हैं। दलित की पीड़ा को दलित लेखक ही अभिव्यक्त कर सकता है, ये बिल्कुल सही बात कही गई है। दलित की पीड़ा को दलित लेखक अधिक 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 अभिव्यक्त कर सकता है। और जो इसकी तर्क दिया गया है, सहानुभूति स्वानुभूति के स्तर तक नहीं पहुंच सकती, ये भी बात बिल्कुल सही कही गई है इसमें। तो आंसर हो जाएगा इसका सी, दोनों सही है, ए और आर दोनों सही है। आगे देख लेते हैं, कालक्रम की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या है। तो इसमें बताया गया है कि कालक्रम की दृष्टि से सबसे पहले कौन सी पत्रिका आएगी, मतवाला आएगी, जो कि 1923 ईस्वी में कोलकाता से प्रकाशित हुई। फिर कल्पना, फिर सारिका, फिर पहल। पहल ज्ञान रंजन जी की है। बढ़ते हैं आगे, पिछले सालों के प्रश्नों को करना हमारे हम हमारा उद्देश्य बस इतना है कि हमें ये पता चल जाता है कि इससे कौन-कौन से परीक्षा में प्रश्न आते हैं, कौन-कौन से इम्पोर्टेंट प्रश्न होते हैं और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। कंटेंट की क्लास में तो हम बिल्कुल डिटेल वाइज एक एक टॉपिक को अच्छे से समझते हुए चल रहे हैं और हमें ये पता चलता है कि क्या हम पढ़ रहे हैं, क्या उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में। इन सभी बातों को देखते हुए मैंने ज़रूरी समझा कि हम पिछले सालों के सारे सभी NTA NET के सभी प्रश्नों पत्रों को कर, करेंगे। 2004 से हमने शुरुआत की है और 2023 तक के अभी तक के जितने भी प्रश्न पत्र NTA NET में पूछे गए हैं, पहले ugc net लेता था, सभी प्रश्न पत्रों को हम करेंगे। थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेंगे, लेकिन करेंगे ज़रूर। एक दिन में दो क्लास रख लेंगे, एक कंटेंट की, एक पिछले सालों के प्रश्न पत्रों की। तो इस तरह हमारा पाठ्यक्रम जल्द से जल्द हो जाएगा। संपूर्ण हिंदी का पाठ्य संपूर्ण हिंदी के पाठ्यक्रम के अनुसार हम तैयारी कर रहे हैं। तो देख लेते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाशन काल की दृष्टि से कौन सा अनुक्रम सही है। इसमें ये पूछा हुआ है कि प्रकाशन काल की दृष्टि से, से ये सभी के सभी जो उपन्यास है ये जैनेन्द्र जी के द्वारा रचित उपन्यास है। सबसे पहले आएगा परख, फिर सुनीता, फिर त्यागपत्र, फिर सुखदा। बढ़ते हैं आगे। hindi sahitya के इतिहास लेखकों का कालक्रम अनुसार सही क्रम क्या है। तो इसमें hindi sahitya के इतिहास लेखक है, मैंने hindi sahitya इतिहास के प्रमुख ग्रंथों को एक क्लास में कराया है कि जो प्रमुख प्रमुख बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, और जिस भी बच्चे ने पीछे के क्लास नहीं देखी है प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो, या hindi sahitya के जो प्रमुख ग्रंथ है या फिर पीछे के वीडियो में जाकर के आप देख सकते हो, क्योंकि मैंने उन्हीं सभी ग्रंथों को कराया है जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को भी कराया है कि किस प्रकार से किस ग्रंथ से कौन कौन से प्रमुख बिंदु बनते हैं। तो देख लेते हैं हम। सबसे पहले हमने पढ़ा था गारसा दास दासी, फिर उसके बाद पढ़ा हमने मिश मिश्र शिव सिंह सेंगर, फिर पढ़ा हमने जॉर्ज ग्रियर्सन। ये तीनों तो नहीं है इसमें, लेकिन फिर उसके बाद हमने पढ़ा मिश्र बंधु, मिश्र बंधुओं को पढ़ा, फिर रामचंद्र शुक्ल को, फिर रामकुमार वर्मा को, फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी को। मिश्र बंधु का मिश्र बंधु विनोद, रामचंद्र शुक्ल का hindi sahitya का इतिहास नाम से hindi sahitya का इतिहास ग्रंथ लिखा। रामकुमार वर्मा ने hindi sahitya का आलोचनात्मक इतिहास लिखा और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने hindi sahitya की भूमिका, hindi sahitya का आदिकाल, hindi sahitya का उद्भव और विकास नाम से हिंदी साहित्य ग्रंथ लिखे हैं। बढ़ते हैं आगे। कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? इसमें यह पूछा हुआ है कि कालक्रम की दृष्टि से नाटकों का सही अनुक्रम क्या है। तो नाटक देख लेते हैं हम। सबसे पहले कौन सा नाटक किस सन में लिखा गया देख लेते हैं। सबसे पहले आएगा हमारा संयोगिता स्वयंवर, जो कि भारतेंदु जी द्वारा रचित नाटक है। फिर चंद्रगुप्त, जो कि जयशंकर प्रसाद का है। फिर सिंदूर की होली और इसके बाद कोणार्क। बढ़ते हैं आगे। कालक्रम की दृष्टि से आत्मकथा निम्नलिखित खंडों का सही अनुक्रम बताइए। ये आत्मकथा दी गई है हरिवंश राय बच्चन जी की। तो इनमें जो कालक्रम है इनका सबसे पहले कौन सी लिखी तो देख लेते हैं। सबसे पहले सही आंसर हो जाएगा हमारा बी, क्या बोलो क्या याद करो, नीड़ का निर्माण, फिर बसेरे से दूर और दस द्वार से सोपान तक। ये इनकी हरिवंश राय बच्चन जी की है। इससे पहले हम शायद एक क्वेश्चन छोड़ चुके, हाँ ये रह गया था हमारा। इसमें देख लेते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा सी, उसने कहा था कफन, रोज और यही सच है मनु भंडारी जी का। कफन मुंशी प्रेमचंद का, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का। तीन ही नाटक लिखे थे चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, उसने कहा था बुद्धू का कांटा और सुखमय जीवन। बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है इसमें देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले आएगी रच, रचना भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की, फिर पल्लव, फिर अनामिका, फिर दीपशिखा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले आएगा जो ग्रंथ है हिंदी नवरत्न मिश्र बंधुओं द्वारा लिखा गया, फिर देव और बिहारी, फिर बिहारी और देव, फिर बिहारी का नया मूल्यांकन। बढ़ते हैं आगे।
निम्नलिखित काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? इसमें जो काव्यशास्त्र के ग्रंथ है उनका अनुक्रम बताना है हमें। काव्यशास्त्र में जो ग्रंथ लिखे गए, सबसे पहले काव्य अलंकार जो कि भामह द्वारा लिखा गया, सही आंसर हो जाएगा हमारा इसमें बी। काव्य अलंकार, फिर काव्य अलंकार सूत्र, फिर ध्वनिलोक, फिर रसगंधार जग जगन्नाथ जी द्वारा रचित। बढ़ते हैं आगे, फिर ये आलोचनाएं रचना आलोचनात्मक रचनाएं हैं, इनको देख लेते हैं हम। सबसे पहले कौन सी आएगी, इनका भी क्रमानुसार लगाना है। तो सबसे पहले इसमें आएगी कामायनी एक पुनर्विचार, फिर छायावाद का पतन, कविता के नए प्रतिमान, नए कविता के प्रतिमान। बढ़ते हैं आगे, कौन सा युग्म संगत है? तो इसमें ये बताया पूछा हुआ है कि किस रचना, किस लेखक द्वारा कौन सी रचना लिखी गई, यानी कि देख लेते हैं। सबसे पहले दुखवा मैं का से कहूँ मोरी सजनी, ये किसके द्वारा रचित रचना है? सॉरी भाई, ये मैं क्या पढ़ रही हूँ, ये इसमें है संगत पूछा हुआ है। मैंने ये ऑप्शन ये देख लिए यहाँ से वन टू थ्री, मैंने सोचा इस ये क्वेश्चन है तो ये सेकंड है। इस तरह का जिस लेखक के रचनाकार को हमने मिलान करना है, इसमें केवल ये पूछा गया कि कौन सी रचना का युग्म संगत है, यानी कि इसमें से कौन सी रचना का जो युग्म है वो सही है और सभी गलत है, सभी जोड़े गलत हैं। तो इसमें हमें सही आंसर देखना है, तो सही आंसर हो जाएगा हमारा डी। रानी केतकी की कहानी जो है वो ईशा अल्लाह खां द्वारा रचित कहानी है। ये देख लेते हैं, ग्यारह वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है, ताई जो है विशंभरनाथ कौशिक का है, और दुखमा मैं का से कहूँ मोरी सजनी चतुरसेन से शास्त्री की रचना है। बढ़ते हैं आगे, इसमें देख लेते हैं किस रचनाकार के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई। तो दिल्ली का दलाल जो है ये उग्र जी द्वारा रचित रचना है। देख लेते हैं ए का फोर, ए का फोर हमारे पास दो ऑप्शन है ए के फोर के, तो इन दो ऑप्शनों में से देख लेते हैं। गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती बिल्कुल सही है, इसमें भी है। अंतराल मोहन राकेश बिल्कुल सही है। इसमें अब हमें फोर्थ ऑप्शन देखना, भूले बिसरे चित्र, तो ये भगवती चरण वर्मा का है, ना कि भगवती प्रसाद वाजपेयी का नहीं है। तो हमारा सही आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सही आंसर ए हो जाएगा हमारा, भगवती चरण वर्मा का है भूले बिसरे चित्र।
बिल्कुल जो मिलते जुलते नाम हो उनको बिल्कुल ध्यान से करना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग के साथ एग्जाम है हमारा, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है, क्योंकि भगवती चरण वर्मा और भगवती प्रसाद वाजपेयी में आप कंफ्यूज हो जाए हो जाओगे तो भूले बिसरे चित्र है, भगवती चरण वर्मा है। अगर इसी में आप कंफ्यूज हो जाते तो ए में भगवती चरण वर्मा दिया गया है और बी में भगवती प्रसाद वाजपेयी, इन्हीं में से आपका तीन आपको ठीक पता होते हुए भी इनमें कंफ्यूजन की वजह से आपका आंसर गलत हो सकता था, इसलिए बिल्कुल ध्यान से करना है। बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। जो ये काव्य पंक्ति दी गई है उनके रचनाकारों के साथ हमें मिलान करनी है कि किस रचनाकार द्वारा कौन सी पंक्ति पंक्ति लिखी गई, यानी कि देख लेते हैं। धूप सा तन दीप सी मैं, ये जो पंक्ति है ये महादेवी वर्मा जी की द्वारा रचित पंक्ति है, धूप सा तन दीप सी मैं। मधु मधुप गुनगुना कर कह जाता, तो यह जो पंक्ति लिखी गई है ये प्रसाद जी द्वारा लिखी गई है। और स्नेह निर्जर बह गया आप लोगों को पता ही है, निराला जी की पंक्ति है सरोज सी मिट्टी से। और हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन, जो यह पंक्ति है यह पंक्ति पंत जी की द्वारा रचित पंक्ति है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? ए का फाइव, ए का फाइव, इन दो ऑप्शनों में से, सॉरी भाई ए का फोर, धूप सतन दीप सी में ए का फोर, दो ऑप्शनों में से नहीं, ये बी आंसर इसका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित पत्रिकाओं को उसके संपादकों के साथ सुमेलित कीजिए। जो पत्र पत्रिकाएं हैं उनको देखना है हमें किस लेखक द्वारा संपादित की गई। बाल बोधनी जो है भारतेंदु जी द्वारा संपादित की गई, तो इसका ए का तीन हो जाएगा, तो हमें एक, एक से ही पता चल रहा है इसका आंसर क्या होगा, हो जाएगा, तो ए का सी होगा, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। भारतेंदु की हंस जो पत्रिका प्रेमचंद जी द्वारा संपादित की गई, जो प्रतीक है वो अज्ञेय जी द्वारा, और कल्पना है वो बद्री विशाल पित्ती द्वारा संपादित पत्रिका है। बढ़ते हैं आगे।
आगे की जो रचना है सूफी कवियों द्वारा रचित जो रचनाएं हैं वो उनका मिलान करना हमें। मृगावती जो है मृगावती कुतुम्बन जी की रचना है, ए का चार, तो आंसर हो जाएगा डी। मधुमालती मंजन की, आखिरी कलाम जयशी का और अनुराग बांसुरी नूर मोहम्मद की, भाई इधर आएगा नूर मोहम्मद जी की, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा डी। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इन बोली इन बोलियों को उनकी बोली के क्षेत्र के अनुसार लगाना है हमें, कौन सी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है। तो बांगरू जो बोली है वो किस क्षेत्र में बोली जाती है, रोहतक क्षेत्र में बांगरू बोली जाती है, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ए। और इसके बाद भोजपुरी जो है वो छपरा में बोली जाती है, कुमायूनी बोली जाती है अल्मोड़ा में, खड़ी बोली बोली जाती है मेरठ में। बढ़ते हैं आगे। इन रचनाओं और उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। महिला रचनाकार है तो उनके द्वारा रचित जो रचनाएं हैं वे देखनी है हमें, किस लेखिका द्वारा किस की रचित रचना है। तो आपका बंटी जो रचना है वो मनु भंडारी की प्रसिद्ध रचना है, आप लोगों को पता ही है। ए का दो हो जाएगा तो आंसर हो जाएगा हमारा बी। आगे देख लेते हैं पचपन खंबे लाल दीवारें, ये उषा प्रियंवदा का, आवा चित्रा मुदगल जी की रचना है और बेघर ममता कालिया की रचना है। बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। जो ये काव्य पंक्ति दी गई है उनके रचनाकारों के साथ मिलान करनी है। दोनों ओर प्रेम पलता है, दोनों ओर प्रेम पलता है जो ये पंक्ति है ये किस ले, लेखक द्वारा रचित पंक्ति है, तो ये मैथिली शरण गुप्त की पंक्ति है। तो ए का चार हो जाएगा तो सही आंसर हो जाएगा सी। धिक जीवन हो, हो जो पाता ही गया विरोध, यह पंक्ति जो, जो है ये निराला जी द्वारा रचित पंक्ति है। परहति सरिस धर्म नाही भाई तुलसीराम जी द्वारा रचित है। बीन भी हूँ मैं और रागनी भी हूँ, यह पंक्ति महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित है। बढ़ते हैं आगे। आगे जो भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत जो आचार्य आएंगे उनके द्वारा जो काव्य का परिभाषा दी गई है तो वो इसमें दिया गया है। तो देख लेते हैं हम किस आचार्य द्वारा क्या कहा गया काव्य के बारे में। काव्य सब शब्दार्थों सहित काव्यम, सब शब्द और सहित के अर्थ से ही काव्य बनता है, तो सही आंसर हो जाएगा हमारा सी बी, क्योंकि जो ये है ये भामह द्वारा दी गई पंक्ति है। तद्दोषो शब्दार्थो सगुणालंकारो पुनः कवापि, यह, यह जो पंक्ति है ये मम्मट जी द्वारा दी गई है। और रमणीयतार्थ प्रतिपाद शब्दम काव्यम, तो ये जो बात कही है ये गजानन जी द्वारा कही गई है। और वाक्यम रसात्मक काव्यम ये जो है ये विश्वनाथ जी द्वारा दी गई बात पंक्ति है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अंतिम क्वेश्चन हमारा, क्योंकि इसके बाद एक पैराग्राफ होगा। पैराग्राफ को आप स्वयं से पढ़ करके इसके प्रश्न उत्तरों को हल कर सकते हो, क्योंकि अगर हम एक एक क्वेश्चन को पैराग्राफ को पढ़ करके करेंगे तो वीडियो अधिक लंबी हो जाएगी, इसलिए हम 45 क्वेश्चनों को ही करेंगे। देख लेते हैं। सुमेलित कीजिए विरेचन सिद्धांत, जो ये पाश्चात्य विद्वान रहे हैं, इन्होंने जो सिद्धांत दिए हैं, किस आ, किस विद्वान ने कौन सा सिद्धांत दिया है, तो उसको हमें मिलान करना है अपने आंसर में। तो सही आंसर क्या होगा इसका? इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि विरेचन जो सिद्धांत है वो अरस्तु जी द्वारा दिया गया सिद्धांत है, विरेचन सिद्धांत। उसके बाद निर्व्यक्तिकता सिद्धांत, निर्व्यक्तिकता जो सिद्धांत है वो इलियट ने दिया है। रूपवाद सिद्धांत रूसो ने दिया है और विखंडनावाद देरिदा ने दिया है। तो इस प्रकार से इन्होंने पाश्चात्य विद्वानों ने सिद्धांतों की व्याख्या की है। तो इस तरह हमने देख लिए जून 2006 का NTA NET UGC NET के अंतर्गत पूछा गया प्रश्न पत्र। इसी तरह हम 2007 फिर 8 फिर 9 10 करते हुए 2023 तक हम सभी प्रश्न पत्रों को अच्छे से इनके प्रश्न क्वेश्चन आंसरों को देखते हुए समझते हुए करते हुए चलेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आपको हर रोज़ एक क्लास हिंदी की अवश्य मिलती रहेगी। कोशिश करूँगी मैं एक दिन की भी छुट्टी न हो, क्योंकि मैं पीछे 2-3 दिन की मैं पहले छुट्टी कर चुकी हूँ काम की वजह से, कुछ ज़रूरी काम आ, आ गया था भाई, इसलिए मैं क्लास नहीं बना पाई। आगे से रेगुलरिटी के साथ हम इसी तरह अपनी तैयारी को परीक्षा तक आगे बढ़ाते हुए रह चलेंगे। जो बच्चे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हो, वे प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ करके परीक्षा हिंदी विषय के संपूर्ण पाठ्यक्रम की तैयारी का लाभ उठा सकते हो। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।